11 सितंबर 2011 की सुबह ऐसी होगी कोई नहीं जानता था। 20 साल पहले मंगल की सुबह आठ बजकर छियालीस मिनट पर अमरीकी रियासत मैनहाटन में वाक़ ट्विन टावर, जिसे वर्ल्ड ट्रेड सेंटर भी कहा जाता है, दो तैयारों की दहशतगर्दी का निशाना बनता है। 110 मंजिलों पर मुश्तमिल ये न्यूयॉर्क की सबसे ऊंची इमारत है। एक तैयारा आठ बजकर छियालीस मिनट पर टकराता है। ख्याल था कि ये कोई हादसा है, लेकिन दूसरा तैयारा नौ बज के पाँच मिनट पर टकराता है। टावर एक के बाद एक गिरकर राख के ढेर में बदल जाते हैं। तीसरे तैयारे का टारगेट पेंटागन था। वाशिंगटन डीसी में वाक़ पेंटागन, जो अमरीकी दिफा का एक अहम मरकज़ है, जबकि चौथे तैयारे का टारगेट अमरीकी कांग्रेस की बिल्डिंग थी, जो एक कस्बे में ही गिरकर तबाह हो जाता है। वाज़ेह रहे, ये तमाम कमर्शियल परवाज़ों के तैयारे थे जिनमें सवार मौजूद थे और ये हाईजैक किए गए थे। इस इंसानियत सोज़ वाक़े का ज़िम्मेदार Usama Bin Laden और उनकी तंजीम Al Qaeda को ठहराया गया। इस नागहानी आफत से तीन हज़ार के करीब हलाकतें वाक़ हुई, जिनमें छब्बीस सौ ट्विन टावर में, एक सौ बीस पेंटागन में और दो सौ छियालीस तैयारों में मौजूद अफराद शामिल थे, जबकि छः हज़ार अफराद शदीद ज़ख्मी हुए। इस वाक़े ने पूरी दुनिया को तकसीम कर दिया था। कहीं एक तरफ इस्लाम मुखालिफ कुव्वतें बनी तो कहीं दहशत गर्दी के ख़ात्मे के लिए लाखों बेगुनाह अफराद को मौत के घाट उतार दिया गया। उस वक्त के सदर George W Bush ने हमले के बाद कौम से खिताब के दौरान कहा कि दहशत गर्दों ने हमारी इमारतों की बुनियाद हिलाने की तो जुर्रत कर ली, लेकिन सुपर पावर अमेरिका की बुनियाद को हाथ भी नहीं लगा सकते। बुश हुकूमत को शदीद अवामी दबाव का सामना था। अवाम मुलजिमान को सामने लाने का मुतालबा कर रही थी।
Two airplanes have crashed into the World Trade Center in an apparent terrorist attack on our country.
आखिर अक्टूबर सात को ऑपरेशन एंड्यूरिंग फ्रीडम के नाम से दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ जंग का ऐलान किया जाता है और अमेरिका और उसके इत्तेहादियों ने Afghanistan पर हमला कर दिया। व्यूअर्स, इसी वक्त में बदनाम ज़माना जेल Guantanamo Bay का वजूद सामने आया, जिसे अमेरिका की सबसे महफूज तरीन जेल तसव्वुर किया जाता है। अमेरिका के ज़ेर इंतज़ाम चलने वाली ये जेल Cuba के मशरकी साहिल के करीब वाक़ है, जहां दुनिया भर से दहशत गर्दों और बदनाम तरीन मुजरिमों को ला कर रखा जाता है। सानहा 9/11 के बाद यहाँ आने वालों में बेशतर का ताल्लुक़ Afghanistan और इराक़ से था। सदर George W Bush की ईमा पे तशद्दुद और अज़ियत देने के तरीक़ेकार में इजाफ़ा किया गया ताकि तफ्तीश के दौरान ज़्यादा से ज़्यादा मालूमात हासिल हो सकें। 11 जनवरी 2012 में हमले के कुछ माह बाद पहले 20 कैदी Guantanamo Bay पहुँचे।
इस तरह टोटल 780 कैदी वहाँ रखे गए। बुश इंतज़ामिया के दौरान 540, ओबामा हुकूमत में 200, जबकि ट्रंप दौरे हुकूमत में एक कैदी को मुआहिदों के तहत इनके ममालिक में मुंतकिल किया गया। मौजूदा सदर जो बाइडन ने इसे मुकम्मल तौर पर बंद करने का वादा किया है। इससे पहले 2007 में सदर ओबामा ने भी इसे बंद करने का वादा किया था। व्यूअर्स, कैदियों में बेशतर का ताल्लुक Afghanistan से था, जिनकी तादाद 219 थी, जिनमें से 230 Afghanistan के हवाले किए जा चुके हैं। आज भी वहाँ लगभग उनतालीस के करीब कैदी मौजूद हैं। एक कैदी पे सालाना तेरह मिलियन डॉलर ख़र्च आता है। अमरीकी फ़ौज अब जल्द अज़ जल्द 9/11 के हमलावरों के ख़िलाफ़ मुकदमात में पेश रफ्त चाहती है। व्यूवर्स, इस जेल के बारे में ये कहा जाता है कि तमाम जेलें ही अफसुर्दा होती हैं, लेकिन ख़ास तौर पे ये जेल इंसानियत से भी आरी है। ज़िंदगी की कोई भी अलामत मौजूद नहीं मिलती। कंक्रीट का सेल, फौलादी दरवाज़े और ज़हनी तौर पे तबाह कर देने वाली सज़ाएँ, जिनमें वाटर बोर्डिंग, इंतहाई छोटे सेल्स में कैद, मारपीट और नींद से महरूमी शामिल है। दुनिया भर से इंसानी हकूक़ की तंजीमों का Guantanamo Bay पे शदीद इज़्तिराब पाया जाता है। उनको रोज़ अव्वल से इसे बंद करने का मुतालबा जारी है। Amnesty International का कहना है कि कैदियों के ख़िलाफ़ तशद्दुद और बदसलूकी में तमाम अमरीकी अहदेदार शामिल हैं।